JAI JANSHAKTI से मैं राहुल निमेश आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। My dear friend, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, बड़ी खुशखबरी दे दिया इस बैंक ने अपने ग्राहकों को तीन साल का moratorium. तो आज हम आपसे इसी के विषय में चर्चा करेंगे, इसी के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। आते हैं हमारे जो मेन टॉपिक है उसके ऊपर। मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, आप लोगों से एक छोटा सा निवेदन करूँगा, जितना हो सके आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, जिससे कि लोगों को सही जानकारी मिल सके। तो my dear friend, जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं, कोविड को लेकर के बहुत ज़्यादा समस्याएँ बन चुकी हैं। आपके पास में इस समय पैसे की कोई व्यवस्था नहीं है, आपके पास में कोई भी अरेंजमेंट नहीं है कि आप इन बैंकों का पैसा रिटर्न कर सकें। लेकिन ये जो बैंक वाले हैं ये आपको निरंतर परेशान कर रहे हैं, हरास कर रहे हैं, आपके मान सम्मान को खंडित कर रहे हैं, आपको पूरे तरीके से ये लोग परेशान कर रहे हैं, बट आपको किसी प्रकार का कोई भी राहत नहीं मिल रही है। तो my dear friends, आपकी परेशानियों को देखते हुए ही ऐसे ही जैसा कि मुझे पता लगा, एक बैंक के द्वारा ग्राहकों को moratorium प्रोवाइड कराया जा रहा है। अब मुझे ये नहीं पता है कि इसमें कितनी सत्यता है, moratorium प्रोवाइड कराया जा रहा है या नहीं कराया जा रहा है, क्योंकि ये जो मुझे जानकारी मिली है, ये कुछ भाइयों ने मुझे मेल करके बताया कि सर हमें इस बैंक ने moratorium दे दिया है, बट आपको बता दूं मैं, बैंक आपको moratorium तो प्रोवाइड करा रहा है, लेकिन मेरे भाई आप एक बात ध्यान रखिएगा, आप moratorium तो ले रहे हैं लेकिन ये आपके लिए समस्या खड़ा खड़ी कर सकता है, क्योंकि आपको पता है ये लोग ब्याज वगैरह कितना लेते हैं, आपको कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। ये आप इस बात का ध्यान रखें। मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि अगर moratorium बैंक वगैरह दें तो इंटरेस्ट फ्री moratorium दें, किसी व्यक्ति से कोई इंटरेस्ट वगैरह ना लगाया जाए, क्योंकि समस्या बहुत गंभीर है और पैसे की व्यवस्था किसी के पास है नहीं। व्यक्ति कहाँ से पैसा ला करके देगा, कहाँ से सब कुछ करेगा। तो आप लोग बहुत मतलब कहते हैं ना, एक तरीके से प्रॉब्लम में फंस जाते हैं अगर moratorium ले लेते हैं। तो ये जो बैंक है, आपको बताया जा रहा है, जैसे कि मुझे कुछ लोगों ने बताया कि सर ये बैंक जो moratorium है कितने समय के लिए प्रोवाइड करा रहा है, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने मुझे बताया कि सर ये बैंक जो है तीन साल का moratorium तो प्रोवाइड नहीं करा रहा है, ठीक, बट ये बैंक अभी करंट में अगर आप moratorium के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये बैंक ये नहीं देख रहा है कि ये स्टैंडर्ड अकाउंट है या कैसा अकाउंट है, ये moratorium दे देता है। अब मैं इस बात को इसलिए नहीं कह सकता ज़्यादा कि ये बैंक वाकई में ही moratorium दे रहा है, क्योंकि इसने किसी प्रकार का कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया है। बट हाँ, लोगों ने जो बताया है उसी के आधार पर मैं आपको यहाँ पर जानकारी दे रहा हूँ। लगभग तीस से चालीस लोगों ने कमेंट करके बताया कि सर हमें ये बैंक moratorium प्रोवाइड करा रहा है। अब मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ये जो व्यक्ति हैं, ये जो यूट्यूब पर मैं देख रहा था, एक यूट्यूबर बता रहा था कि ये बैंक आपको तीन साल का moratorium दे देगा। मैंने कहा यार कैसे दे देगा, इसने कोई ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया है, तो मुझे क्लियरली बताया। मैं उसको देख रहा था, मैंने उससे नंबर भी लेना चाहा, लेकिन उसका चार्ज था तीन सौ रुपये बात करने का। मैंने कहा भाई तू अपने तीन सौ अपना जो चार्ज ले रहा भैया उसको अपने पास रख, हमें ना हमारे पास इतने फालतू पैसे ना कि हम जो तुझे मेंबरशिप देंगे, जो तेरे से मतलब वो है ना, जो तेरे से तेरे हम मेंबर बनेंगे। पहले तो मुझे तो ये बता दे क्या अनोखी तू एडवाइस प्रोवाइड कराएगा। तो ये जो लोग भाई आप लोगों को जो भ्रमित कर रहे हैं, आप लोगों को जो जानकारी देते हैं, ये जो यूट्यूब चैनल, ना तो इनके पास में किसी प्रकार का कोई एलएलबी, जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया, बट ये आपसे मेंबरशिप लेते हैं। ये किस बात की मेंबरशिप लेते हैं, मेरा सवाल इन लोगों से है। एक तो लोग पूरे तरीके से परेशान हैं वैसे ही बैंक और एनबीएफसी से, लोगों के पास में पैसा नहीं है, और आप जो इस प्रकार से लोगों से पैसा लेते हैं, ये कहाँ का मतलब वो है, ये कहाँ की इंसानियत है? आप लोग को ज़रा भी शर्म नहीं आती है कि इस मैटर में लोग वैसे ही परेशान हैं और आप पैसे की डिमांड करते हैं लोगों से? अगर हाँ आप कोई, जैसे कि मैं हर वीडियो में कहता हूँ, बताता भी हूँ, अगर आप उसके लिए एलिजिबल हैं, आपके पास में डिग्री है, आप उसके लिए मान लीजिए कोई डॉक्टर है, अगर वो डॉक्टर अपनी फ़ीस ले रहा है, कोई एलएलबी वकील है वो अपनी फ़ीस ले रहा है तो बनता भी है। बट आप क्या हैं, अगर कोई टेक्नीशियन है अपनी फ़ीस ले रहा है तो बनता भी है, लेकिन आप कोई ना तो लीगल एडवाइज़र हैं, ना कोई किसी प्रकार के कोई टेक्नीशियन है जो मतलब जिस भी इस रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। अगर आप moratorium से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं या फिर अगर आप बैंकिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं तो आपके पास में कौन सी क्वालिफिकेशन है, क्या है आपके पास में। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि आ, सर इसमें यूट्यूब पर कोई क्वालिफिकेशन की आवश्यकता थोड़ी ना है। बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, एक्सेप्टेड, बट आप फिर चार्ज किस बात का चार्ज कर रहे हैं? हाँ जानकारी दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन चार्ज तो आप तभी लेने के लिए सक्षम है ना जब आप कोई डिग्री आपके पास में हो। अगर आप किसी को लीगल एडवाइस दे रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो भाई मेरे हिसाब से तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि आप ऐसे लोगों से बच के रहें और जितना हो सके लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करें। आप लोगों को उन चैनल की तरफ लेकर के जाएं जो लोगों को विदाउट चार्जेस, विदाउट किसी प्रकार का पैसा लिए हुए हेल्प करते हैं, लोगों को पूरे तरीके से अवेयर करते हैं। और कुछ लोग मैंने देखा है कि अब moratorium के उसमें डीमेट के ऐड ज़रा पर वो डीमेट होता है ना ये कि आप उस पर अकाउंट ओपन कर लो, आप पैसा कमा सकते हो, उस पर फंसवाने का भी कार्य कर रहे हैं। तो ऐसे भाइयों से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि किसी लोगों को ऐसी किसी ऐप वगैरह के चक्कर में ना फंसवाया जाए, क्योंकि ये जो ऐप है ना ऑनलाइन अर्निंग वर्निंग, ये डीमेट वीमेट, ये सब फ्रॉड होते हैं। ठीक, मैंने ज़्यादातर देखा है, सब नहीं कहूँगा मैं, पूरी इंडस्ट्री को नहीं आ, मैं कहूँगा, लेकिन हाँ इतना पता है कि कुछ होते हैं ऐसे जिनसे दिक्कत आपको आ सकती है। तो मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि ऐसे डीमेट्स अकाउंट वगैरह की जो डिटेल्स या जानकारी है आप लोग ना ही दें तो लोगों को बेहतर है। अगर उन्हें इन्वेस्ट करना है तो वो किसी बेटर चीज़ में जा कर के इन्वेस्ट करें। तो गाइज़ अब जो बैंक की बात कर रहा था मैं, तो देखिए ये बंधन बैंक जो है, जो मेरे पास में इंफॉर्मेशन आई है, ये आपको लगभग छः महीने का moratorium प्रोवाइड करा रहा है। लेकिन लोग कह रहे हैं कुछ यूट्यूब चैनल के तीन महीने का दे रहा है, वो सॉरी तीन साल का दे रहा है, बट ये मेरे को जानकारी मिली है ये तीन से छः महीने का moratorium आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा है। तो आपको अगर आ, किसी को दिया है तीन तीन साल का moratorium तो आप कृपया करके मुझे ज़रूर बताएँ। बट मेरी जानकारी के अनुसार जो मुझे मिली है तीन से छः महीने तक का ये अपने ग्राहकों को moratorium दे रहा है। लोगों ने मुझे बताया है, चाहे अकाउंट स्टैंडर्ड है चाहे नहीं है, लेकिन फिर भी ये बंधन बैंक moratorium आपको प्रोवाइड करा रहा है। तो यही जानकारी आपको मुझे देनी थी। आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट के माध्यम से कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कर सकते हैं, अदरवाइज डिसलाइक कर सकते हैं, और हाँ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बट अगर अच्छी हमारी जानकारी लगती है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि बंधन बैंक के द्वारा आपको कितने समय का moratorium प्रोवाइड कराया गया है और कौन सा बैंक आपको moratorium दे रहा है, कौन सा नहीं दे रहा है। और डिटेल्स में आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। आप हमें मेल भी कर सकते हैं। हमारा मेल आईडी है JAI JANSHAKTI at the rate Hotmail dot com. मैं आपसे फिर किसी वीडियो में मिलूंगा। अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें और जो घटिया यूट्यूबर आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं इन लोगों से बच के रहें। Thank you so much.